ओम नमः शिवाय। साथियों, आज दर्शन करते हैं एक लगभग 2000 वर्ष पुराने मंदिर के, जो विराली मलाई का स्वामी कार्तिकेय का मुरुगन मंदिर है और यह त्रिची से 25 किलोमीटर की दूरी पर है। यह स्थान विराली मलाई Peacock Sanctuary के लिए भी प्रसिद्ध है। मंदिर पल्लवकालीन है और बाद में चोल शासकों के भी अभिलेख मिले हैं इस मंदिर में। मंदिर पहाड़ी के ऊपर बनाया गया है। विराली मलाई मुरुगन मंदिर द्रविड़ शैली में बना है। मंदिर पर जाने के लिए 207 सीढ़ियां हैं। यहाँ सीनियर सिटीजन्स के लिए लिफ्ट का बनाने का प्रावधान चल रहा है। British शासकों ने इस मंदिर का इस्तेमाल military hospital बनाने के लिए किया था। बाद में यह मंदिर दोबारा से सुचारू रूप से मंदिर के रूप में आया। यहाँ सीढ़ियों में रास्ते में सुंदर मंडप बने हैं जिसमें भक्त लोग आराम कर सकते हैं। मंदिर के आसपास हरियाली है और मोर देखे जा सकते हैं। मंदिर के पुजारी मोरों को प्रतिदिन दाना डालते हैं। गर्भगृह में भगवान मुरुगन की छह सिरों वाली मूर्ति है। बारह हाथ हैं, मोर पर सवार हैं। सामने तीन सिर दिखते हैं और पीछे के तीन सिर शीशे में दिखाई देते हैं। भगवान मुरुगन के साथ Valli और Devyani हैं और भक्त यहाँ भगवान मुरुगन को सिगार भेंट करते हैं। मुरुगन वीराली मलाई मंदिर में Shiva ji, माँ Parvati, Ganesh ji, Bhairav जी, भगवान विष्णु और Lakshmi ji की मूर्तियां हैं। मंदिर प्रांगण में Agastya Rishi, Kashyap Rishi, Narada Muni, की मूर्तियाँ हैं और यहाँ कहा जाता है कि वशिष्ठ मुनि और उनकी पत्नी Arundhati ने भी तपस्या की। यहाँ Arungiri Rishi की मूर्ति भी है। यहाँ का पवित्र कुंड श्रवण पोइगई नीचे है और यह नाग तीर्थ भी कहलाता है। पहाड़ी के नीचे सीढ़ी चढ़ने से पहले माता के मंदिर में लोग पूजा करते हैं। सीढ़ियों में बीच में रास्ते में मंदिर आता है मीनाक्षी माँ का और भगवान सुंदरेश्वर का, जो एक गुफा मंदिर है और शिव पार्वती का रूप है। मुरुगन मंदिर में श्री SitaRam और Hanuman ji की मूर्तियाँ, Navagraha pujan स्थान और Nagpujan स्थान भी है। इस मंदिर की पहाड़ी पर कई गुफाएँ हैं जिनमें संतों और योगियों ने तपस्या की। इस मंदिर में भरतनाट्यम का भी विकास हुआ। मंदिर में लोग अपनी संतान पैदा होने पर भगवान को भेंट करते हैं और फिर उनसे आशीर्वाद स्वरूप अपनी संतान को वापस ले जाते हैं। मंदिर में अनेक सांस्कृतिक कार्यक्रम किए जाते हैं। मंदिर के मुख्य त्योहार हैं ब्रह्मोत्सव, स्कंद षष्ठी, पंगुनी उत्तरम। दिवाली में यहाँ संगीतोत्सव भी मनाया जाता है। साथियों, भारत के ऐसे दिव्य स्थानों की जानकारी के लिए please like, share and subscribe this channel. ओम नमः शिवाय।